नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों आप जानते ही हैं, आप लोगों के लिए mint Hyderabad की वैकेंसीज आई थी, नोट प्रेस की बात कर रहा हूं मैं। बड़ी मात्रा में इसमें भी बच्चों ने फॉर्म फिल किया था क्योंकि आईटीआई की कुछ ट्रेड ऐसी थी जिसमें 20 के आसपास वैकेंसीज थी। अब यहाँ पर जो है डिपार्टमेंट ने अपडेट दे दी है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस को है, अगले महीने की टेंटेटिव डेट इन्होंने दे रखी है। अब बहुत सारे बच्चों के जो है कमेंट आए मेरे पास, Telegram पे भी बच्चों ने पूछा कि सर जी हमें यह क्लियर कर दीजिए कि इसका एडमिट कार्ड कब आएगा और हम इसके लिए अपने ट्रैवल अरेंजमेंट कर लें या ना कर लें। सबसे पहले तो आप जानते ही हैं mint के जितने भी फॉर्म निकले हैं डिपार्टमेंट ने आप लोगों को टाइमली उसके एग्ज़ाम करवा के दिए हैं। जो डेट डिपार्टमेंट ने आप लोगों को बोली है भली बात ही जो है डिपार्टमेंट ने उसका एग्ज़ाम आप लोगों के लिए कंडक्ट करवाया है। तो यही पूरी पॉसिबिलिटी है। मैं तो 99 भी नहीं 100% बोलूँगा कि पाँच ग्यारह को आप लोगों का एग्ज़ाम 100% होगा। डिपार्टमेंट किसी तरह का कैंसिलेशन यहाँ पर नहीं करेगा। ठीक है, आशा करता हूँ मेरे इस पॉइंट से आप लोग अवेयर होंगे। तो यहाँ पर एडमिट कार्ड कब आएगा? एडमिट कार्ड इस डेट से पहले पहले आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कल आ जाए, हो सकता है परसों आ जाए, हो सकता है कि आप लोगों का तीस तारीख को आ जाए, हो सकता है उनतीस को आ जाए या फिर एक तारीख को आ जाए। इस पर कोई भी आप नहीं बोल सकते कि एडमिट कार्ड आपका एग्जैक्ट डेट ये होगा आने का। तो एडमिट कार्ड इस डेट से पहले आप लोगों का आ जाएगा। तो मेरी तरफ से जो पर्सनल आप लोगों को सजेशन है कि आप लोग अपने अपने ट्रैवल ट्रैवल जो अरेंजमेंट्स है, जो भी आप लोगों को टिकट की बुकिंग करनी है वो कर लीजिए। मैं समझ सकता हूं कि अगर मान लो कि एक परसेंट भी, ठीक है, पॉइंट वन परसेंट भी अगर डिपार्टमेंट इस एग्ज़ाम को कैंसिल करता है, इस डेट पे नहीं करवाता, तो आपका तीस परसेंट जो पैसा है वो चले जाएगा रेलवे की तरफ से। बट देखो आप लोगों की मजबूरी है, आप लोगों को अपना अरेंजमेंट पहले से ही करना पड़ेगा, क्योंकि आ, आप जो है अगर अभी टिकट नहीं करवाओगे, अगर आपका सेंटर दूर है तो आप जानते हैं फिर अंतिम समय में तत्काल में आप लोगों को ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। तो उससे बेटर है कि आप लोग पहले से रिजर्वेशन अपना करवा के रखें जहाँ पर आप लोगों को जाना है, जहाँ पर आप लोगों का एग्ज़ाम सेंटर है। तो पाँच तारीख को डिपार्टमेंट ने डेट दी है, मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप लोग चले जाइए। और मैं इसका एडवर्टाइजमेंट भी आप लोगों को एक बार दिखा दूँ, कहीं आप लोगों को समझना है कि ये कौन सा वाला एग्ज़ाम है। तो ये हैदराबाद वाला एग्ज़ाम है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है ये ट्रेड्स थी। बलराम सर के जो नोट्स हैं Fitter और मशीनिस्ट वाले, प्लीज़ आप लोग यूज़ कर लेना, डेफिनेटली आपको उसका आउटपुट मिलेगा। और टर्नर वाले भी, ठीक है। मैं जानता हूँ वैकेंसीज का काउंट मशीनिस्ट में और टर्नर में कम है, बट Fitter में जो है आप लोगों को ज़्यादा काउंट देखने को मिल रहा है। ठीक है, मेरी तरफ से यही अपडेट थी। आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि सर जी ट्रैवल का अरेंजमेंट करें या ना करें, तो ट्रैवल का अरेंजमेंट मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा आप लोग कर लीजिए, क्योंकि अंत में तत्काल में बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना आप लोग जानते ही होता है, दिक्कतों का सामना होता है। तो बेटर है कि पहले से तैयार होके रहे।
और पूरी पॉसिबिलिटी कि डिपार्टमेंट आप लोगों को एग्जाम करवाएगा, क्योंकि ये डिपार्टमेंट जो है डेट निकालने के बाद अभी तक इन्होंने एक भी बार एग्जाम इस तरीके से कैंसिल नहीं किया है। ठीक है, बाकी इनकी Official website जो है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बलराम सर के Fitter/Turner/Machinist के नोट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सो that अंतिम समय में आप लोग जो उसे पढ़ के जो है अच्छे तरीके से रिवाइज कर सके। ठीक है, ये डेट है, ये ऑफिशियल साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जैसे ही एडमिट कार्ड आता है उसको मैं Telegram पे आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। हालांकि ये अपडेट दो दिन पहले आई थी, बट आप में से रिक्वेस्ट किया बच्चों ने, तो इस वजह से मुझे आप लोगों को आज इन्फॉर्मेशन देने पड़ रही है। मिदानी का फॉर्म अभी तक मैं नहीं लेकर आया, आ, क्योंकि मैं जो बीआरसी की टेस्ट सीरीज़ में लग गया था, उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान जा रहा है। तो इस वीक में आप लोगों के लिए बीआरसी की टेस्ट सीरीज़ कुछ स्टेट की लॉन्च हो जाएगी, तो उसी में आप लोगों के लिए व्यस्त हो रखे हैं और आप लोगों को उसकी भी अपडेट जल्द देते हैं। Thank you.